मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ वो ये कहते हैं कि सुबह और शाम को अगर जो आप ये दोनो नियम पालन नहीं कर पाते किसी कारण से करें तो बहुत अच्छा, नहीं कर पाते तो वो ये कहते हैं कि 10 मिनट के लिए वज्जरासन में जरूर बैठ जाएं, सुबह और शाम दोनो सुबह का नियम अगर आप पालन नहीं कर पाते हैं माने विश्रान्ती नहीं ले पारे किसी कारण से और शाम का भी नियम पालन नहीं कर पा रहे हैं, दो गंटे तक आपको सोना नहीं है, किसी भी कारण से, कारण कुछ भी हो तो वो ये कहते हैं, वजरासन में जरूर बैठे हैं, दस मिनट, वजरासन आप सब समझते हैं, ये ऐसे, पैर पीछे करके, बस, दस मिनट बैठ जाएए, खाने के बाद, सुबह भी, और शाम को भी, और प्रानायाम और योग में, महर्शि पतंजली ने कहा है, कि भोजन के बाद जो किया जाने वाला आसन है, वो ये एक ही है, बाकी कोई आसन आप नहीं कर सकते हैं, और महर्शि पतंजली कहते हैं, महर्शि पतंजली बागवट के बाद के हैं, महर्शि पतंजली कहते हैं, कि अगर वजरासन में कोई बैठता है, तो शरीर बिलकुल वजर के जैसा ही होता है वज्जराप समझते हैं एकदम कठोर मजबूत जैने हिंदुस्तान के कई लोगों को देखा गांदी जी को तो मेरे आखों से नहीं देखा शुबाकाण्जी ने देखा गांदी जी घंटों घंटों वज्रासन में बैठते थे घंटों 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 और आप देखो एकदम पतला दुबला शरीर और अंग्रेजों की लाठी खाने को हमेशा तैयार वो वज्रासन की क्रपा है गांदी जी गांदी जी कोई आसन नहीं करते थे कोई प्राणायाम नहीं करते थे, सुबह घूमने जरूर जाते थे, लेकिन हमेशा ये वजरासन में बैठ गया, जब मौका मिला बैठ गया, और गंटों गंटों, तीन-तीन गंटे तो लोगों ने उनको देखा, बिना हिले-डुले वजरासन में बैठ के चिट्थी लिख रहे, किताब पढ़ तो दस मिनट तो क्निवनतम करें ही, जादा से जादा अगर आप कर सकें, समय समय पर वजरासन में बैठते रहे, तो शरीर की बहुत सारी क्रियाएं एकदम दुरुस्त रहते दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें, फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें, और हाँ, हमारा एंडरोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें